हेलो एवरीवन, आज है तेरह जनवरी और आज इस वीडियो में बात करेंगे Wipro के बारे में। देखिए, साढ़े छः सौ रुपये का शेयर है और Wipro के ऊपर कल भी मैंने वीडियो बनाया था और मैंने कहा था कि जब भी इसके रिजल्ट्स आए हैं उसके अगले दिन यहाँ पर गिरावट देखने को मिलती है। अगर आप पिछले तीन चार बार की अगर आप एग्जाम्पल भी देख लें तो हमेशा यही हुआ है कि जब भी रिजल्ट्स आए हैं Wipro के उसके अगले ही दिन गिरावट आई है, भले ही रिजल्ट्स अच्छे क्यों ना हो, लेकिन गिरावट आई ज़रूर है। और वीडियो में हम उसी के बारे में डिस्कस करेंगे कि भैया आज छः परसेंट की गिरावट है, बहुत बड़ी गिरावट है Wipro में, और उसी के बारे में डिस्कस करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो Wipro का शेयर साढ़े छः सौ रुपये पर ट्रेड कर रहा है। पिछले एक महीने में अगर हम देखें तो पिछले एक महीने में Wipro के शेयर में तकरीबन एक परसेंट का ग्रोथ देखने को मिला है। लेकिन आप देखिए, नतीजे से पहले हर बार अच्छी तेजी आती है, बढ़िया रौनक आती है। छह सौ छत्तीस रुपए से सात सौ इक्कीस से पहुंचा, लेकिन नतीजे के बाद एक गिरावट भी देखने को मिलती है। और ये वही, और देखो मैं शॉर्ट टर्म की गिरावट मानता हूं, ये लॉन्ग टर्म की गिरावट नहीं है, क्योंकि Wipro के शेयर में जब भी गिरावट आई है खरीदारी के मौके बने हैं। एक साल में तैंतालीस परसेंट का ग्रोथ, आप देखिए तेजी बनी थी, हल्की सी गिरावट आई, दोबारा उठ, दोबारा तेजी आ गई, थोड़ी सी गिरावट आई, दोबारा तेजी आ गई, अब दोबारा गिरावट आई है, दोबारा बाउंस बैक जरूर करेगा ये। Wipro एक लार्ज कैप शेयर है, तीन लाख साठ हजार करोड़ के आसपास का इसका वॉल्यूम हमें देखने को मिल रहा है, मार्केट कैप थोड़ी देखने को मिल रहा है। और वॉल्यूम भी देखें तो तीन करोड़, तीन करोड़ से भी ज्यादा का इसका वॉल्यूम है। बड़ी क्वांटिटी में आज इसके शेयर ट्रेड हुए हैं। और इतना ही नहीं, Wipro में अगर कुछ चीज़ें देखी जाए तो एक नेगेटिव चीज़ ये भी है कि देखिए ओमी, ओमिक्रॉन के जो केसेस हैं वो बढ़ना शुरू हुए हैं, जिसकी वजह से Wipro अपने सारे ऑफिसेस जो ग्लोबली है उसको क्लोज कर रहा है। मतलब वर्क फ्रॉम होम होने वाला है। अब तक Wipro वाले कुछ ऑफिस जाते थे, अब वर्क फ्रॉम होम ही होने वाला है। और फ्यूचर मॉडल जो होगा वो वर्क फ्रॉम होम का होगा इनका। दूसरी ओर एक और चीज़ है कि भैया आईटी सेक्टर में रेजिग्नेशन चल रहे हैं। और देखो एक जाता है दूसरे आते हैं, उसमें कोई बड़ी बात नहीं है, हर, हर बार ये चीज़ देखने को मिलती ही है। लेकिन अच्छी बात यहाँ पर यह भी है कि क्यू थ्री के इसके जो रिजल्ट्स आए हैं अगर हम उसको देखें तो क्यू थ्री में कंपनी ने अच्छा पैसा बनाया है, तकरीबन तीन हज़ार करोड़ के आसपास का प्रॉफिट हुआ है इनको, जो कि अच्छा प्रॉफिट है, अब तक का सबसे हाईएस्ट प्रॉफिट आप कह सकते हो इसको। तो प्रॉफिट तो अच्छे ही है, रेवेन्यू भी अच्छे हैं इनके, रेवेन्यू भी इनके तकरीबन बीस हज़ार करोड़ के आसपास के रेवेन्यू देखने को मिले हैं। तो कंपनी ने प्रॉफिट भी अच्छा कमाया है, रेवेन्यू भी अच्छा कमाया है। लेकिन हर बार भैया ये प्रथा चली आ रही है Wipro में कि रिजल्ट्स के अगले दिन गिरावट आती है। लेकिन जो बड़े बड़े एनालिस्ट है वो अभी भी यहाँ पर बुलिश है और Wipro में जो टारगेट्स दिए गए हैं वो अभी भी सात सौ पचहत्तर तक के टारगेट्स दिए गए हैं कि भैया वहाँ तक पहुँचेगा ये शेयर। हालांकि ये लॉन्ग टर्म के टारगेट होते हैं तो शॉर्ट टर्म के टारगेट के तौर पर इसको ना काउंट किया जाए। Wipro को लेकर देखा जाए तो 740 तक के भी टारगेट कुछ एच डी एफ सी की तरफ से दिए गए हैं। तो देखिए टारगेट्स अच्छे हैं और डेफिनेटली एडलवाइस की तरफ से भी कहना है कि हाँ जो ग्रोथ है वो दोबारा लौट के आने वाली है, इसमें कोई दिक्कत की बात नहीं है और तेज़ी जो है वो Wipro के शेयर में दोबारा देखने को मिल सकती है। Wipro देखो टूटा है, लेकिन जब भी टूटा है दोबारा बाउंस बैक किया है और अच्छा खासा बाउंस बैक किया है, अच्छी खासी तेज़ी Wipro ने दिखाई हुई है। Wipro को लेकर अगर हम देखें तो according to money control user 17% लोग बेचने की बात कर रहे हैं और 78% लोग खरीदने की सलाह दे रहे हैं, 5% लोग होल्ड करने की नसीहत आपको देते हुए नजर आ रहे हैं। Wipro में देखें तो हाँ, ईसॉप के थ्रू कई सारे एम्प्लॉयज़ ने बहुत बहुत बड़ी क्वांटिटी खरीदी है, 1 लाख तक के शेयर्स खरीदे गए, जो कि भैया छोटी क्वांटिटी नहीं होती, बड़ी क्वांटिटी होती है ये। तो कंपनी के भैया कनेक्टेड पर्सन जो है वो लाखों में शेयर्स खरीद रहे हैं, पिछले महीने खरीदे थे। और Wipro में देखने की कोशिश करें तो अच्छा खासा रेवेन्यू भी है और प्रॉफिट उससे ज़्यादा बेहतर है। Wipro को लेकर देखें तो खरीदारी करने का सही मौका है क्योंकि शेयर ओवरबोर्ड जोन में नहीं है और पी रेशियो 35 का है जो कि कम है क्योंकि सेक्टर पी 41 42 का है। 43% एनालिस्ट यहाँ पर खरीदारी करने की सलाह आपको देते हुए नजर आ रहे हैं। और Wipro में अगर हम देखें तो लॉन्ग टर्म में बैंक एफडी से भी अच्छा पैसा बना है, खरीदारी का सही मौका है, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है, जो कि अगेन अच्छी बात है। होल्डिंग्स की अगर हम बात करने जाए तो होल्डिंग्स भी अच्छी है, प्रमोटर के पास 73.02% की होल्डिंग है, 1.94% की होल्डिंग म्यूचुअल फंड के पास है, 0.11% की होल्डिंग डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास है, 9.69% की होल्डिंग एफआईएल्स के पास है। फॉरेन्स के पास भी अगर हम अगर हम रिटेल वालों के रिटेल वालों की बात करें तो बहुत ही कम होल्डिंग है, 2.75% की ही होल्डिंग है। हालांकि सितंबर क्वार्टर का डेटा है, अभी तक दिसंबर का डेटा आया नहीं है, उम्मीद करते हैं कि बहुत जल्दी सामने आ जाएगा। लेकिन देखो Wipro में मैं एक, एक चीज़ कहूँगा, गिरावट से डरना नहीं है यहाँ पर, क्योंकि देखो जब भी Wipro का शेयर टूटा है खरीदारी के ही मौके बने हैं और मैं यही कहूँगा कि जब भी टूटेगा खरीदारी के मौके बनेंगे। तो Wipro में अगर हल्की सी भी गिरावट आती है तो डेफिनेटली खरीदारी के मौके हैं। और देखो Wipro में गिरावट थी, लेकिन अगर इन्फोसिस में देखें तो गिरावट नहीं थी। इन्फोसिस के भी कल रिजल्ट्स आए थे, उसमें कोई उतनी बड़ी गिरावट हमें देखने को नहीं मिली है आज के दिन में इन्फोसिस में। लेकिन Wipro में भयंकर गिरावट है, 6% की गिरावट है। देखो Wipro जब भी थोड़ा सा करेक्ट होता है दोबारा नीचे से आपको तेजी देखने को मिलेगी, क्योंकि देखो लॉन्ग टर्म का बेहतरीन शेयर है। Wipro में देखा जाए तो बड़े बड़े लोगों का ही पैसा यहाँ पे लगा है, रिटेल इन्वेस्टर्स वैसे भी बहुत कम है यहाँ पर। और आप बोनस की बात करें तो भैया कंपनी ने 2019 में पे किया था, 17 में पे किया था, 10 में पे किया, 5 में पे किया, 4 में पे किया, 20-21 में बोनस नहीं पे किया है। और उम्मीद करते हैं कि 22 में, देखो मैं हमेशा कहता हूं कि या तो 2022 में या तो Wipro, एचसीएल, इन्फोसिस या टीसीएस बोनस के अनाउंसमेंट जरूर करेगा।
और शेयर्स आपके डबल होते हुए देखने को मिलेंगे। लेकिन एक चीज़ कह दूं भैया, बोनस अनाउंस होता है, शेयर डबल होते हैं तो शेयर प्राइस भी इसकी आधी हो जाती है, लेकिन बाद में ग्रो हो ही जाता है वो, क्योंकि हम सब जानते हैं कि भैया Wipro में अगर आपने इतने साल पहले इतने लगाए हो तो आज कितने होते, ये कई बार हम बता चुके हैं। और Wipro मुझे लॉन्ग टर्म के लिए पसंद आता है, क्योंकि देखो ओमिक्रॉन भले ही आ रहा है, ओमिक्रॉन के केसेस भले ही बढ़ रहे हैं, लेकिन वर्क फ्रॉम होम कल्चर जो अडॉप्ट किया है आईटी इंडस्ट्रीज़ में, मेरे हिसाब से वो बेहतरीन होने वाला है। उसमें कोई दिक्कत आईटी इंडस्ट्रीज़ को खास करके नहीं होनी चाहिए और होगी भी नहीं। वर्क फ्रॉम होम कल्चर को भैया अडॉप्ट कर लिया जाएगा आईटी इंडस्ट्रीज़ की की तरफ से। तो देखो आ, मैं बात करूँ लॉन्ग टर्म की, तो Wipro भैया मैं हमेशा लॉन्ग टर्म के लिए ही सजेस्ट करता हूँ और हमेशा कहा है कि शॉर्ट टर्म का गेम नहीं खेलना है कि आज खरीदा दो दिन में बेच दिया, भैया मत करो ऐसा। लॉन्ग टर्म का ही गेम खेलो, लॉन्ग टर्म में ही अच्छा खासा बेनिफिट यहाँ पर मिलने वाला है। बोनस इससे मिलेगा, और हालांकि डिविडेंड तो पे नहीं करता ठीक ठाक, लेकिन बोनस से मिलेगा और लॉन्ग टर्म में यहाँ पर शेयर प्राइस में ग्रोथ भी आपको देखने को मिलेगी। और फ्यूचर देखो, आईटी इंडस्ट्रीज का फ्यूचर हमेशा रहेगा, टेक्नोलॉजी समय के साथ साथ और बेहतर और बड़ी होती जाएगी, और जो कंपनी अच्छा खासा पैसा और अच्छी खासी टेक्नोलॉजी लेकर बैठी हुई है उनको कोई बड़ा खतरा मेरे हिसाब से मुझे नहीं लगता कि कोई होने वाला है। और Wipro बड़ी कंपनी है, बेहतरीन कंपनी है, और कंपनी ने अच्छा खासा परफॉर्मेंस दिखाया भी है पिछले कुछ सालों में, और कंपनी का रेवेन्यू और प्रॉफिट पिछले कुछ सालों में पिछले साल हर साल के मुकाबले बढ़ा है। तो यही कहूँगा, खरीदारी करी है तो बने रहना चाहिए, लेकिन लॉन्ग टर्म का टारगेट रखना चाहिए। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करें, शेयर करें। चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें, और Wipro के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.